जैसा के हमने बोला था, बैंक निफ्टी अगर 3500 को क्रोस करता है, तो हम बुलिस हो गे और 3500 क्रोस करता है, बैरिस हो गे, इन दोनों लेबल के बीच रहता है, जब तक तक हम साइडबेज रहेंगे और वैसा ही आज बैंक निफ्टी पूरी तरह से साइडबेज था, पहले बैंक निफ्टी ऊपर गया फिर नीचे गया और फिर से यह साइडवेज हो गया तो कुछ इस तरह का सेनेरियो है जब तक हम 3500 के लेवल को ऊपर नहीं जाते हैं तब तक हम बुलिस नहीं होंगे अगर इसके ऊपर निकालते हैं 3500 को तो हम 3800 तक अराम से मोमेंटम का सकते हैं उपर फिर यहां पर अगर हम 3500 को ब्रेक करते हैं फिर जो हम नीचे 34900 तक फास मोमेंटम करेंगे फिर 34900 से लेके 34600 तक बहुती फास मोमेंटम होगा तो कुछ इस तरह का सेनेरियो है अभी बेंक निफ्टी साइडवेज है और जब तक यह 35500 के बीच है तब तक बेंक निफ्टी आपको साइडवेज ही देखने मिलेगा किसी भी लेवल को क्रॉस करते हैं अगर रेसिस्टेंस को ब्रेक कर ते हैं तो बेरिस होंगे